नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? और बहुत बहुत स्वागत है आपका अपने परिवार study shala 2.0 में। और दोस्तों, काफ़ी समय से हम लोग काफ़ी शांत हो गए थे, बट फिर फाइनली अब फिर से हम लोग शुरुआत करने वाले हैं और अच्छे से इस बार हम लोग आपको सारे एग्जाम्स की तैयारी करवाएंगे। जो भी एग्जाम्स जैसे जैसे टाइम टाइम से आता रहेगा। फिलहाल जो अभी एग्ज़ाम है वो आपका PET का एग्ज़ाम है, तो हमारा जो फोकस रहेगा वो अभी PET पे रहेगा, ठीक है। तो PET जो भी अक्टूबर में है तो उसकी टेस्ट सीरीज वगैरह हम लोग शुरू करवा रहे हैं। तो इसमें MOCK TEST आप देखेंगे, सब्जेक्ट वाइज MOCK TEST करवाएंगे हम, जिसमें अभी मैं पॉलिटी की और आपको हिस्ट्री के MOCK TEST करवाऊंगा और बाकी ankit sir करंट की और एक दो MOCK TEST वो करवाएंगे, ठीक है। और इसमें मैं सब्जेक्ट वाइज और जो है सिलेबस के हिसाब से चलूँगा। जैसे सिलेबस में जो जो पॉइंट मेंशनड है उसी के हिसाब से मैं टेस्ट सीरीज करवाऊंगा, ताकि आपको जो है सिलेबस में जितने भी पॉइंट मेंशन उनका रिवीजन एक क्रम में होता रहे। और अगर आप रिवाइज करें और यहाँ आके टेस्ट देंगे तो आपको पता चलेगा कि आपकी तैयारी किस दिशा में जा रही है और कहाँ कहाँ वो कमियाँ हैं जहाँ पे आपको थोड़ा काम करने की ज़रूरत है। चलिए समय नहीं गंवाएंगे, फटाफट से ये 20 क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि आपको टेस्ट के मतलब जो क्वेश्चंस के जो लेवल है वो कैसा लग रहा है और आपके मार्क्स कितने आ रहे हैं, वो ज़रूर हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा। चलिए समय ना गंवाएं, शुरू करते पहले क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। अब यहाँ पे देखेंगे दोस्तों, जो पहला क्वेश्चन है वो आपका है कि ब्रिटिश शासन में मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम कब पारित किया गया था, ठीक है। मॉर्ले मिंटो सुधार अधिनियम। अब यहाँ पे <clears throat> सॉरी <clears throat> थोड़ी गले खराब है। <clears throat> अब यहाँ पे देखेंगे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो था, मॉर्ले क्या थे, लॉर्ड मॉर्ले उस समय के जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट यानी कि सचिव बोल सकते हैं, और मिंटो जो थे उनको जो है जो उस समय वाइसरॉय थे, इसलिए लॉर्ड मिंटो को जो है फादर ऑफ सेपरेट इलेक्टोरेट भी बोलते हैं, क्योंकि इन्हीं की वजह से सेपरेट इलेक्टोरेट जो है इंडिया में आया था। और आगे हम देखेंगे उसके बारे में। तो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म जो आपका आया था 1909 में आया था, ठीक है दोस्तों, मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था। और बाकी और ऑप्शंस भी देख लेते हैं। बाकी 1935 में आपका गवर्नमेंट इंडिया एक्ट आया था 1935 का, बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट है, उसके बारे में हम बाद में चर्चा करेंगे। 1911 में है जो दिल्ली दरबार हुआ था, तीसरा दिल्ली दरबार हुआ था। बेसिकली टोटल तीन दिल्ली दरबार हुए थे, अठारह सौ सतहत्तर में हुआ था, एक 1903 में हुआ था, एक 1911 में हुआ था। और इसमें लॉर्ड कर्जन थे दोनों में, जो गवर्नर जनरल थे उस समय, ठीक है। 1919 में आपका एक और मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आया था। तो ये आप यहाँ पे देख लीजिए, इसका आंसर क्या होगा, सी, मार्ले मिंटो रिफॉर्म 1909 में आया था, ठीक है। और दूसरे क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। अब यहाँ पूछ रहा है कि भारत के पहले लोकसभा स्पीकर कौन थे। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे लोकसभा स्पीकर की बात कर रहे हैं, तो लोकसभा स्पीकर जो आपके थे, यहाँ पे चार ऑप्शन है आपके पास। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ये संविधान सभा के प्रेसिडेंट थे, ना कि लोकसभा के स्पीकर थे, ठीक है। डॉक्टर बी आर अंबेडकर आपकी जो ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके अध्यक्ष थे, टोटल सात मेंबर थे ड्राफ्टिंग कमेटी में, उनमें से डॉक्टर बी आर अंबेडकर एक थे। एच सी मुखर्जी तो ये थे वाइस प्रेसिडेंट थे संविधान सभा के। जीवी मावलंकर जो है ये सही आंसर है, क्योंकि जीवी मावलंकर जी ही थे, यही थे आपके लोकसभा के स्पीकर, ठीक है। चलिए ब्रिटिश शासन में पहले गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया कौन थे? दोस्तों 1773 में आपका रेगुलेटिंग एक्ट आया था, उस समय क्या था, गवर्नर को गवर्नर जनरल बनाया गया था, ठीक है, गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल। उसके बाद जो है 1800 आपका जो है 33 वाला जो एक्ट था उसमें गवर्नर जनरल को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया था, ठीक है, गवर्नर जनरल इंडिया। उसके बाद जो है अट्ठारह सौ अट्ठावन में आप देखेंगे जो गवर्नर जनरल की जो पोस्ट थी उसको कन्वर्ट वाइसरॉय में कन्वर्ट कर दिया गया, ठीक है। तो अब यहाँ पे आप देखिए कि कैसे कालन जो काल क्रम है इसमें आप देखिए तो जो 1773 में पहले जो गवर्नर जनरल थे वो लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग थे, ठीक है। तो यहाँ पे गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया पूछ रहा है, यानी कि 1833 वाला पूछ रहा है। तो 1833 में जो पहले गवर्नर लॉर्ड विलियम बेंटिक बने थे, आपका यहाँ पे ऑप्शन डी जो है वो सही हो जाएगा, ठीक है। लॉर्ड रिपन यहाँ पे आप देख रहे हैं ऑप्शन में है, लॉर्ड रिपन को बोलते हैं father of local self government. जो आप आज पंचायती राज और जो आप ये सारी चीज़ें देख रहे हैं म्यूनिसिपैलिटी वगैरह, ये सब की जो शुरुआत हुई थी वो लॉर्ड रिपन के टाइम पे हुई थी, father of local self government बोलते हैं। लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग को मैंने बताया आपका ये 1773 में पहले गवर्नर जनरल बने थे बंगाल के। लॉर्ड लिटन के बारे में आप जानते हैं, लॉर्ड लिटन के टाइम पे एक बहुत ही आ, एक बेकार सा एक्ट आया था, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, और पहला जो दिल्ली दरबार हुआ था 1877 में वो भी लॉर्ड लिटन के ही टाइम पे था, ठीक है। दमनकारी नीतियों के लिए बेसिकली जाने जाते हैं। चलिए अगले क्वेश्चन बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है कि मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल वो कब शुरू किया गया था, ठीक है। मुस्लिमों के लिए जो पृथक निर्वाचन मंडल था वो कब शुरू किया गया था? मैंने आपको बताया 1909 में जो रिफॉर्म आया था मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म, उसी में बेसिकली मुस्लिमों के लिए पृथक निर्वाचन मंडल की बात की गई थी। वो क्यों की गई थी दोस्तों? 1906 में आपका मुस्लिम लीग बना था और अंग्रेज 1905 में आपको याद होगा बंग भंग आंदोलन हुआ था। तो अंग्रेज उस समय जो है डर गए थे बंग भंग आंदोलन से, उसमें हिंदू मुस्लिम की यूनिटी उन्होंने देखी थी तो वो डर गए थे। तो वो बेसिकली मौका तलाश रहे थे कैसे हिंदू मुस्लिम को अलग किया जाए, डिवाइड जो पॉलिसी है उसको कैसे फॉलो किया जाए। तो मुस्लिम लीग जो बेसिकली ढाका में बनाई गई थी और आगा खान वगैरह उस समय के प्रोमिनेंट मुस्लिम लीडर थे जिनके नेतृत्व में बनाया गया था। तो 1905 की ये जो चीज़ें दोबारा ना हो सके इसलिए इसको अलग करने की नीति से 1909 के मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म में इसको नियुक्त किया गया था, ठीक है। 1919 मैंने बता दिया मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म, 1935 आपका जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, और 1906 जो है इसमें जो है आपकी मुस्लिम लीग का फॉर्मेशन हुआ था, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे आप मिलान करना है, एक कुछ यहाँ इंपॉर्टेंट अधिनियम दिए गए हैं वो आपको यहाँ पे बताना है, ठीक है। मार्ले मिंटो रिफॉर्म अगर हम बात करें तो 1909 में आया था।
ठीक है, जो था वो 1773 में आया था। और यहाँ पे देखिए मॉन्टेगू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म आपको पता है, अभी मैंने बताया 1919 था और उद्देश्य प्रस्ताव 1946 में था। तो आप यहाँ पे सही मिलान कर सकते हैं। और चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। साइमन कमीशन भारत में कब आया था दोस्तों? अब यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देनी होगी, 1919 में गवर्नमेंट ने ये अनाउंस किया था कि एक हम कमीशन बैठाएंगे जो उस समय के रिफॉर्म को जो है आगे एनालाइज करेगा, बताएगा उसमें क्या कमियां क्या सुधार करना है, लेकिन वो हम 10 साल बाद बनाएंगे, यानी कि 1929 में बनाने की बात की गई थी। लेकिन इन्होंने क्या किया, 1927 में ही वो कमीशन बना दिया। ठीक है, 1927 में बना कमीशन भारत आया था। तो आपको याद होगा साइमन गो बैक का नारा दिया था, साइमन गो बैक, साइमन वापस जाओ, ये किसने दिया था? लाला लाजपत राय ने दिया था। ठीक है, तो लाला लाजपत राय जी ने दिया था। तो उस समय सॉन्डर्स एक सिपाही था जिसने ऑर्डर दिया था लाठीचार्ज का जब ये प्रोटेस्ट कर रहे थे, और उसमें इनके सर पे चोट लगने की वजह से लाला लाजपत राय जी की डेथ हो गई थी। ठीक है, तो 1928 में बेसिकली साइमन इंडिया आया था, तो उसी समय विरोध प्रदर्शन हुए थे और उनकी डेथ हुई थी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट इवेंट था। बहुत ही बड़े लीडर थे लाला लाजपत राय जी हमारे देश के, लाल बाल पाल आप गरम दल के नेता थे। तो ये ज़्यादातर विरोध करते थे प्रोटेस्ट वगैरह में, एक तगड़े लेवल का, अच्छे लेवल का प्रोटेस्ट। ठीक है, 1919 मैंने आपको बता दिया, मॉन्टेगू 1927 जो है ऐसी कोई डेट नहीं है, कुछ इसका इंपॉर्टेंट नहीं। 1931 आप जानते हैं कुछ। ठीक है, चलिए संविधान सभा का गठन किसके आधार पर किया गया था दोस्तों? संविधान सभा जो हमारी बनाई गई थी, जिसके बाद जो है संविधान का निर्माण जिस संविधान सभा ने किया था, उसका गठन किसके आ, कई कमेटी बैठी थी, लेकिन किस कमेटी के जो है, किस कमीशन के या किस आ, कमीशन के वजह से ये मतलब उन्होंने जो खाका तैयार किया था वो कौन से कमीशन ने किया था? तो आपका यहाँ ऑप्शन जो है वो कैबिनेट मिशन है, ये सही ऑप्शन है। कैबिनेट मिशन 1946 में आया था और इसमें बेसिकली तीन मेंबर थे। तीन मेंबर आप कौन थे? ए वी अलेक्जेंडर थे, ये याद कर लीजिएगा आप लोग, पैथिक लॉरेंस थे और क्रिप्स थे। ठीक है, ये तीन जो थे वो बेसिकली तीनों इस कैबिनेट मिशन का हिस्सा थे। और क्रिप्स मिशन भी एक आया था, क्रिप्स मिशन 1942 में आया था। इसकी मांगे मानी नहीं थी जनरली। कैबिनेट मिशन की कुछ बातें जो है इन्होंने, मुस्लिम लीग भी राजी हो गया था, तो कैबिनेट मिशन के आधार पे संविधान सभा गठन किया गया था। और दूसरी बात, लेकिन कैबिनेट मिशन की एक बात खास बात और यहाँ पे याद रखिएगा, इसने पाकिस्तान की जो विभाजन की बात थी उसको अस्वीकार किया था। ठीक है, पाकिस्तान विभाजन की बात को ये स्वीकार नहीं किया था, अस्वीकार कर दिया था। अगस्त ऑफर जो है 1940 में आया था।
बेसिकली क्या था कि उस समय वर्ल्ड वॉर टू चल रहा था और भारतीयों, भारतीय जो थे वो ब्रिटिश के सिपाही, बहुत ज़्यादा सिपाही जो थे वो भारतीय थे। तो भारतीयों की जो थी हेल्प लेने के लिए कि यार ये लोग जाके हमारी तरफ से लड़े, ब्रिटेन की तरफ से लड़े, इसलिए अगस्त ऑफर दिया गया था कि हम धीरे धीरे आपको आज़ादी दे देंगे। नेहरू रिपोर्ट जो थी वो 1928 की रिपोर्ट थी। यहाँ पे कंफ्यूज मत होइए, लाल मोतीलाल नेहरू जी ने ये प्रपाउंड की थी, ठीक है, मोतीलाल नेहरू जी ने दी थी, यहाँ जवाहरलाल नेहरू ने रिपोर्ट नहीं दी थी, ठीक है। केंद्र में द्वैत शासन कब लागू किया गया था? तो दोस्तों केंद्र में जो द्वैत शासन है, शासन है वो लागू किया गया था 1935 में, ठीक है। पहले जो द्वैत शासन था इसको डायार्की भी बोलते हैं। डायार्की, डायार्की में क्या होता है, दो टाइप सब्जेक्ट जो होते हैं जहाँ पे भी लागू किया जाएगा, चाहे सेंटर चाहे स्टेट, उसको एक तो रिजर्व सब्जेक्ट में डिक्लेयर वो बांटा जाएगा और एक ट्रांसफर्ड। अब जैसे आप जितने भी इम्पोर्टेंट जो सब्जेक्ट होंगे, जैसे वो डिफेंस है, फाइनेंस है, टेलीकम्युनिकेशन है, ये सारे रिजर्व रखे जाएंगे। किसके लिए? इसको वायसरॉय अपनी एग्जीक्यूटिव काउंसिल के साथ उसको डील करेगा। मतलब एक तरह से समझ लीजिए कि रिजर्व है वायसरॉय के लिए। और जो ट्रांसफर्ड सब्जेक्ट होते हैं वो बेसिकली ट्रांसफ़र कर दिए जाते हैं वो लेजिस्लेचर को गवर्न करने के लिए। इसमें ज़्यादा कुछ इंपॉर्टेंट नहीं होता, एजुकेशन वगैरह बेसिकली होता है और एग्रीकल्चर हो गया, एजुकेशन हो गया, जो लेस इंपॉर्टेंट जो होते हैं वो उनको देखा जाता है, ठीक है। 1935 में आया था केंद्र में, और अभी आगे हम देखेंगे राज्यों में द्वैत शासन शासन आया था वो 1919 में आया था। तो यहाँ पे जो आपका ऑप्शन हो जाएगा वो हो जाएगा 1935, ठीक है। तो 1935 में केंद्र में द्वैत शासन आया था। प्रोविंस में द्वैत शासन कब आया था, यानी डायार्की इन प्रोविंस, तो डायार्की जो प्रोविंस में आई थी वो आई थी 1919 में, ठीक है। तभी मैंने पीछे बताया था कि केंद्र में और, और जो सेंटर में, सॉरी प्रोविंस में डायार्की कब लाई गई थी, ठीक है। 1935 आपको गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट पता है, 1909 में आपका मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म था, 1947 में government of independence, government of India act था इंडिपेंडेंस एक्ट के लिए, ठीक है। पूना पैक्ट कब साइन हुआ था दोस्तों? पूना पैक्ट साइन हुआ था 1932 में। कहाँ साइन हुआ था? यरवड़ा जेल। यरवड़ा जेल कहाँ पे है आपकी? यरवड़ा जेल आपकी पूना में है। और यहाँ पे महात्मा गांधी जी आमरण भूख हड़ताल पे थे। भूख हड़ताल को तोड़वाने के लिए जो है डॉक्टर बी आर अंबेडकर और गांधी जी के बीच में हुआ था, ठीक है। क्यों हुआ था? क्योंकि जो है ब्रिटिशर्स ने चाहते अनाउंस किए थे कि हम जो है एक जो है डिप्रेस्ड क्लास के उत्थान के लिए हम कुछ काम करेंगे, और इसलिए जो है गांधी जी जो है इस चीज़ के खिलाफ थे कि डिप्रेस्ड क्लास को अलग से रिजर्वेशन दिया जाए, सेपरेट इलेक्टोरेट दिया जाए। गांधी जी चाहते थे कि सब मिलजुल कर रहे हैं, और इसी बात पे पैक्ट हुआ था। और और ख़ास बात देखिए, अंग्रेज़ों ने उसके बावजूद 1935 में डिप्रेस्ड क्लास के लिए सेपरेट इलेक्टोरेट जो है जारी कर दिया था। तो ये ऐसा कुछ नहीं था कि आ, आ, कोई डील साइन हो रही तो अंग्रेज़ उसके एकदम मानते ही थे, ऐसा कुछ नहीं था। क्योंकि यहाँ पे उन्होंने माना था कि हम सेपरेट इलेक्टोरेट नहीं देंगे पूना पैक्ट में, लेकिन फिर भी पूना पैक्ट में बात तो रिजर्वेशन की हुई थी कि कुछ सीट रिजर्व की जाएंगी एस सी के लिए, ठीक है। लेकिन हुआ क्या, उन्होंने सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया 1935 में। तो ये चीज़ काफ़ी गलत थी और यही जो थी उस समय मैकडोनाल्ड जो थे वो प्राइम मिनिस्टर थे वहाँ के ब्रिटेन के, ठीक है। चलिए, भारतीयों की भर्ती के लिए सिविल सेवा की परीक्षा कब से शुरू की गई थी? ठीक है दोस्तों, सिविल सेवा की जो परीक्षा थी भारतीयों के लिए वो शुरू की गई थी अठारह सौ तिरपन से। 1833 में प्रयास किया गया था बट वो हो नहीं पाया, इसलिए अठारह सौ तिरपन से शुरू किया गया था। और उस समय तक जो है पहले ये जो एग्ज़ाम था ये देने के लिए आपको लंदन जाना पड़ता था, लेकिन 1922 से फर्स्ट टाइम ये इंडिया में हुआ था। और कहाँ हुआ था? इलाहाबाद में हुआ था, ठीक है, इलाहाबाद में। तो 1922, और पहले जो थे वो सत्येंद्र नाथ टैगोर थे। अठारह में जो फर्स्ट पर्सन जो थे आईसीएस का एग्ज़ाम पास किए थे वो एस एन टैगोर थे, ठीक है। तो ये आपको याद रखना चाहिए। तो पहले एस एन टैगोर थे और 1922 में पहली बार इंडिया में एग्ज़ाम हुआ था और अठारह सौ तिरपन से हमें इसमें भाग लेने की अनुमति दी गई थी। अठारह सौ तेरह में आया था आपका जो है चार्टर एक्ट, अठारह सौ तैंतीस में सेकंड चार्टर एक्ट था और अठारह सौ तिरपन में भी चार्टर एक्ट था और अठारह सौ अट्ठावन में कौन सा था, एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस। अठारह सौ सत्तावन में आपको पता है क्रांति हुई थी और अठारह सौ अट्ठावन में एक्ट ऑफ गुड गवर्नेंस आया था। इसके बाद जो है सत्ता जो थी वो ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी से सीधा ब्रिटिश गवर्नमेंट के हाथ में चली गई। चलिए अगले क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं। कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी? यहाँ पे देखिए आपसे मैंने पूछा है कि कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना कब हुई थी। कई लोग क्या है जल्दबाजी में क्या गलती करते हैं, वो रेगुलेटिंग एक्ट आंसर लगा देते हैं, जबकि ये सही नहीं है। इसमें प्रावधान किया गया था कि कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट बनाया जाएगा, लेकिन स्थापना कब हुई थी? सत्रह सौ चौहत्तर में हुई थी। और इसके जो पहले चीफ जस्टिस थे वो कौन थे? सर एलिजाह इम्पे, ये पहले चीफ जस्टिस थे इसके सुप्रीम कोर्ट के, ठीक है। और सत्रह सौ चौरासी में एक एक्ट आया था, इसको आप बोलते हैं पिट्स इंडिया एक्ट, ठीक है, पिट्स इंडिया एक्ट। और सत्रह सौ इक्यासी में एक एक्ट आया था, इसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट बोलते हैं, सेटलमेंट एक्ट, ठीक है। ये चार एक्ट थे टोटल। रेगुलेटिंग एक्ट आपका सत्रह सौ तिहत्तर में आया था, बहुत इंपॉर्टेंट एक्ट था। गवर्नर को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया गया था, ठीक है। और पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल कौन थे? लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग थे, ठीक है, भूलिएगा मत। ब्रिटिश भारत के पहले वाइसरॉय कौन थे? यहाँ पे मैंने मेंशन किया और ब्रिटिश भारत के आपको बताने हैं, ठीक है। ब्रिटिश भारत के जो पहले वाइसरॉय थे वो लॉर्ड कैनिंग थे। लॉर्ड कैनिंग के ही टाइम पे आपका अठारह सौ सत्तावन का जो स्वतंत्रता संग्राम हुआ था वो लॉर्ड कैनिंग के टाइम पे हुआ था। लॉर्ड विलियम बेंटिक थे जब गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया थे, पहले governor general of India. Lord Dalhousie famous हैं, इनकी जो डॉक्ट्रिन ऑफ लैप्स है, यानी कि जिसको हम हड़प नीति भी बोलते हैं, ठीक है।
और ये बहुत इंपॉर्टेंट है लॉर्ड डलहौजी। लॉर्ड डलहौजी ने बहुत काम किए हैं। इस, इसी के टाइम पे अट्ठारह सौ तिरपन में जो पहली रेल चली थी मुंबई से लेके ठाणे तक, ठीक है। और इन्हीं के टाइम पे ही जो है बेसिकली अट्ठारह सौ तिरपन में आगरा से लेके कलकत्ता तक टेलीग्राफ बिछाया गया था। तो वैसे देखा जाए तो काम काफ़ी किया था, बट काफ़ी ज़्यादा इन्होंने जो है वो हड़प नीति से काफ़ी राज्यों को हड़प लिया था। इसमें सबसे इम्पोर्टेंट जो राज्य था वो था आपका झांसी। झांसी को इन्होंने कब्जा किया था हड़प नीति की वजह से अट्ठारह सौ चौवन में। लॉर्ड माउंटबेटन बेसिकली आखिरी वायसराय थे इंडिया के, और उनके बारे में बाकी और कुछ खास नहीं है। बर्मा को भारत से कब अलग किया? बर्मा को भारत से अलग किया गया था उन्नीस सौ सैंतीस में। 1935 की गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में ये प्रावधान रखा गया था कि बर्मा को भारत से अलग कर दिया जाएगा, लेकिन अलग किया कब गया था? बेसिकली एट द एंड उन्नीस सौ सैंतीस में अलग किया गया था। आपका ऑप्शन क्या सही हो जाएगा यहाँ पे? उन्नीस सौ सैंतीस। चलिए, उद्देश्य प्रस्ताव किसने प्रस्तुत किया था दोस्तों? उद्देश्य प्रस्ताव यानी कि इसको इंग्लिश में ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बोलते हैं। ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन का मतलब है कि बेसिकली अपना ऑब्जेक्टिव डिक्लेयर करना कि हम इस संविधान सभा के वजह से क्या-क्या हासिल करने वाले फ्यूचर में, क्या-क्या हम निर्माण करेंगे। तो ये प्रस्तुत किया था आपके जवाहरलाल नेहरू जी ने। जी मावलंकर जी कौन थे? ये पहले स्पीकर थे, ये हमारे डेप्यूटी प्रेसिडेंट थे, वाइस प्रेसिडेंट बोल लीजिए, किसके? संविधान सभा के। Doctor B R Ambedkar drafting committee के अध्यक्ष थे। ड्राफ्टिंग कमेटी में टोटल सात मेंबर थे, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। भारतीयों को कानूनी निर्माण प्रक्रिया में कब शामिल किया गया? भारतीयों को कानूनी निर्माण यानी कि भारतीय जो इंडियंस थे उनको लेजिस्लेचर में कब जो है हिस्सेदारी देनी शुरू की गई, और वो की गई थी अट्ठारह सौ इकसठ में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्ट था क्योंकि अट्ठारह सौ इकसठ में ही जो पहले किया गया था सत्रह सौ तिहत्तर से एक डिसेंट्रलाइजेशन है, यानी कि विकेंद्रीकरण का प्रोसेस जो शुरू किया गया था कि बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर्स को बंगाल के गवर्नर के अधीन कर दिया गया था, उसको ख़त्म किया गया। अट्ठारह सौ इकसठ में उनको इंडिपेंडेंस दे दी गई कि आप अपना स्वतंत्र हैं, आप अपने जो प्रोविंस के लिए लॉ बना सकते हैं, कानून बना सकते हैं। तो विकेंद्रीकरण को ख़त्म किया गया और सेंट्रलाइजेशन, सॉरी सेंट्रलाइजेशन को ख़त्म किया गया था, डिसेंट्रलाइजेशन को शुरू किया गया था, ठीक है। और अट्ठारह सौ इकसठ में तीन लोग थे, महाराजा थे पटियाला के, बनारस के महाराजा थे, इन इन लोगों को जो है जो इसमें कानूनी निर्माण प्रक्रिया में शामिल किया गया था, ठीक है। तो भारतीयों को कानूनी निर्माण प्रक्रिया में शामिल कब किया गया? अट्ठारह सौ इकसठ में, ठीक है। चलिए, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी की ट्रेड मोनोपोली पूर्ण रूप से कब खत्म की गई थी? देखिए, ट्रेड मोनोपोली जो थी वो अट्ठारह सौ तेरह में ख़त्म की गई थी काफ़ी हद तक, लेकिन क्या बच गया था, टी में बच गया था। चाय पे जो ट्रेड था उस पर नहीं ख़त्म की गई थी। लेकिन जब 1833 का चार्टर एक्ट आया तो 1833 के चार्टर एक्ट में कंप्लीट ट्रेड मोनोपोली को ही ख़त्म कर दिया गया, ठीक है। तो ट्रेड मोनोपोली जो ख़त्म की गई थी वो 1833 के एक्ट से की गई थी। 1813 में चाय पे ख़त्म किया गया था और 1833 में एक और लॉ मेंबर ऐड किया गया था लॉ को कोडिफाई करने के लिए। अट्ठारह में आपका चार्टर एक्ट एक और आया था। अठारह सत्तावन में आपकी पहली स्वतंत्रता संग्राम हुआ था, ये आपको पता है। वायसरॉय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति कब प्राप्त हुई थी? ठीक है दोस्तों, वायसरॉय को अध्यादेश जारी करने की शक्ति आपकी प्राप्त हुई थी अट्ठारह सौ इकसठ से, और बिना बिना अपने लेजिस्लेचर के कॉन्करेंस के, बिना उनकी सहमति के भी वायसरॉय को इतनी पावर थी कि कोई भी कानून अध्यादेश के जरिए जारी कर सकता था। तो ये 1861 में ये दिया गया था पावर उनको। अठारह सौ तिरपन का सबसे इम्पोर्टेंट जो पॉइंट था उसमें था कि जो इंडियन मतलब भारतीय जो केंद्रीय विधान सभा है उसका जो है हुआ था इंडियन लेजिस्लेटिव असेंबली। बेसिकली उसमें क्या था, दो पार्ट होते थे, एक होता था विधायिका और एक होता था कार्यपालिका। तो ये जो शुरुआत हुई थी बेसिकली वो अठारह सौ तिरपन से ही हुई थी। 1773 का रेगुलेटिंग एक्ट हमने पढ़ लिया है। अठारह सौ बानवे में बजट पे बातचीत करने की अनुमति दी गई थी। जो मेंबर्स थे उनको बजट पे क्वेश्चन पूछने की, बजट पे और कम कंटेम्प्रेरी क्वेश्चंस या उस पे कॉम्प्लीमेंट्री क्वेश्चंस कुछ भी पूछ सकते थे। ये पावर जो दी गई थी लेजिस्लेचर के मेंबर्स को वो अठारह सौ बानवे में दी गई थी, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। लॉ मेंबर कब ऐड किया गया था, किस लॉ मेंबर आप जानते हैं कौन था, टीबी मैकॉले। टीबी मैकॉले यानी थॉमस बैबिंगटन मैकॉले, ठीक है। ये पहले लॉ मेंबर थे। 1833 के जो चार्टर एक्ट था उसमें प्रावधान किया गया कि अब हमें कानून को कोडिफाई करने की ज़रूरत है, ऐसे ही हैपहैजार्ड या ऐसे ही वेग तरीके से कानून ना रहे। तो उसको कोडिफाई करने के लिए पहले जो लॉ मेंबर थे वो टीबी मैकॉले को ऐड किया गया 1833 में। और इन्होंने, इनका बड़ा योगदान रहा, जो आप देखते हैं आईपीसी देखते हैं, सीआरपीसी देखते हैं, सीपीसी देखते हैं, ये 1860 में कम्प्लीटली कोडिफाई हुआ था, तो इसमें इनका बहुत बड़ा योगदान रहा है। तो ये कब बनाया गया था, 1833 में लॉ मेंबर को ऐड किया गया था, ठीक है। 1861 में मैंने बताया अभी आपको अध्यादेश की शक्ति दी गई। अठारह सौ तिरपन में सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल का गठन हुआ था और अठारह सौ तिरपन में लोकल रिप्रेजेंटेशन शुरू हुआ। लोकल रिप्रेजेंटेशन 1813 का जो एक्ट था वो इम्पोर्टेंट इसलिए था क्योंकि उसमें जो है किसान ईसाई ईसाई जो मिशनरीज थे वो आके भारत में अपने धर्म का प्रचार प्रसार कर सकते, प्लस एजुकेशन के लिए इम्पोर्टेंट था। एक लाख रुपए जो है एजुकेशन के लिए अलग से रखा गया 1813 के चार्टर एक्ट के बाद।
और ये आज का आखिरी क्वेश्चन आपका, केंद्र लोक सेवा आयोग की स्थापना कब हुई थी आपको बताना है। तो केंद्र लोक सेवा आयोग की स्थापना 1926 में हुई थी। और दोस्तों यहाँ पे आप कंफ्यूज मत होइएगा, 1919 में इसकी बात की गई थी। जो 1919 में गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट था, जिसको आप मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म भी कहते हैं, उसके तहत 1926 में केंद्र लोक सेवा आयोग की स्थापना की गई थी। और इसके जो पहले चेयरमैन थे वो कौन थे? रॉस बेकर। तो ये आपको पता होना चाहिए, रॉस बेकर जो थे ये इसके पहले चेयरमैन थे। 1935 मैंने बता दिया, 1919 में मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड रिफॉर्म। तो यहाँ तक आपको मैंने जो अभी तक बातें बताई हैं वो सारी आप बार बार रिवाइज़ करिए, क्वेश्चंस पूछे गए हैं प्रीवियस ईयर पेपर्स में, मैंने उन सबको एनालिसिस किया है। और यहाँ पे आपका जो तैयारी है वो हम चैप्टर वाइज चलेंगे। तो आज जो ये चैप्टर ख़त्म हुआ है ये बेसिकली पृष्ठभूमि और कुछ विशेषताओं के ऊपर था। अगले में हम धीरे धीरे आपके संविधान की कुछ और विशेषताओं और उद्देश्य उद्देशिका यानी प्रस्तावना पे क्वेश्चन आंसर करेंगे और फंडामेंटल राइट्स के कुछ क्वेश्चन लेंगे। तो बिल्कुल इस सीरीज़ को फॉलो करते रहिए, MOCK TEST को फॉलो करते रहिए, अपनी चैप्टर वाइज अपनी तैयारियां देखते रहिए, उसको रिवाइज करते रहिए और खूब सारे MOCK TEST दीजिए। ऐसा नहीं है कि यही दीजिए, जितने भी MOCK TEST आप दे सकते हैं। इस समय रिवीजन प्लस MOCK TEST, यही आपके सक्सेस का फॉर्मूला होना चाहिए PET एग्जाम में। और मैं बिल्कुल उम्मीद करता हूँ आप सब में से हर कोई अच्छे से अच्छे मार्क लाए, at least more than nine percentile, ninety percentile आप लेके आइए। और फाइनली मैं अपनी आज की क्लास एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कोट है जो गीता में लिखा गया है, भगवान श्री कृष्ण ने बताया था, कर्मण्यवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन मा कर्म फल हेतु भूर्मा ते संगोस्त्वा कर्मणि। ठीक है, इसका मतलब यही है कि आपको कर्म पे ध्यान देना है, क्योंकि आपके हाथ में कर्म करना ही है, आपके हाथ में फल नहीं है। तो आप कभी भी जो है कर्म फल, कर्म से ना हटिए। और एक विद्यार्थी जीवन में सबसे बड़ा जो आपका कर्म है, सबसे बड़ा आपका धर्म कह लीजिए, वो है पढ़ाई करना, मेहनत करते रहना, ताकि आपको जल्दी से जल्दी अपने माँ बाप के सपनों को पूरा कर सकें, अपने परिवार, अपने देश का नाम रोशन कर सकें। तो कभी भी आपको कर्म फल, कर्म से हटना नहीं है, ये सोच के कि फल मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो इस तरह से ये एक विद्यार्थी जीवन के लिए बहुत ही इम्पॉर्टेंट कोट है। और इसी के साथ मैं आज की क्लास ख़त्म करना चाहूँगा। अगर आपको पसंद आई हो तो ज़रूर लाइक करिए, शेयर करिए, और हमारे चैनल पे अगर नए हैं तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगले टेस्ट में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।